तो यह दो प्यारे बच्चों यह एक basic question है इसमें कहा जा रहा है कि एक bulb है, वो located है, bulb is located, कहां पर bulb है यहां पर, देखो, on the wall, ठीक है न, a bulb is located on a wall, and image is obtained on parallel with the help of the convex lens, the lens is placed at a distance 3 second of the wall, second wall, दो wall है, तो पहले एक वाल ही बना लो, यह जो वाल है, this is the wall, अब यहां से तुम देखोगे, तो यहां यह दूसरी वाल है, that is second wall, यहां से second wall यह वाली चीज है, और यह यहां से first wall है, ठीक न, तो यह first wall है, और यह second wall है, तो अगर आप देखोगे, यहां से first और second wall है, तो इस wall पे यहां पर एक अपने पास bulb है, this is the bulb, और यह यहां पर एक bulb है, यह वाली चीज, तो अगर यह bulb है, और यहां से जो bulb है, वो बीज में एक convex lens है, जो कि यहां से d distance पे है, इस distance is d, और यहां पर इसका image बन रहा है, this is the image of the bulb, और यह एक real image है, क्योंकि वाल पे बन रहा है, तो real image है, अब जो d है, वो हमें निकालना, देखो, अगर एक वाल से दूसरे वाल पे image बन रहा है, तो उस d की value कितनी हैगी, अगर इसकी focal length f है, तो तो आप basic lens की property अगर information पड़े होगे, 9-10 का question है, तो यहां एक focus होता है, यहां दूसरा focus होता है, तो यहां से 2 f होता है, तो यह भी यहां से 2 f होता है, तो अगर आप यहां से बात करोगे, तो यहां पर यह वाली जो, यह यहां से, यहां यह वाली जो चीज है, यहां से, तो यह यहां से, यहां 2F है तो image भी real inverted यहां से 2F पे बनता है तो 2F पे यहां से बनता यह वाली चीज 2F पे तो जो यहां से रे आएगी यह वाली चीज तो वो यहां से focus से होके जाएगी और जो optic center से होके जाएगी वैसे तो यह जो distance है वो 2F के equal है तभी जाके जो है इस object का इस wall पे image real possible है तो इसका मतलब भी एक होगा कि यह जो distance D है वो 2F के equal होगा तो D equal to 2F ठीक है तो focal length जो हो जाएगा वो dy2 आ जाएगा तो focal length is equal to dy2 तो जो की only dy2 यह option ही अपने पास सही है ठीक है basic length की property पे सवाल है